वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to study for civil services. I am Ichha Mishra और ये series चल रही है हमारे uppcs mains के लिए इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस की। ये series बाइलिंगुअल है, यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में इसमें आंसर्स दिए हुए हैं। आप किसी भी मीडियम के हैं तो इससे लाभ प्राप्त कर सकते हैं, राइट। इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप हमारे पेड ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ये UPSC, BPSC, UPPSC, UPSSSC और EPFO जैसे सभी एग्जाम्स के लिए यहाँ पर पेड ग्रुप्स चलाए जा रहे हैं। साथ ही uppcs के अंतर्गत जो आने वाले pcs, ro, aro, साथ में beo जैसे जितने भी एग्जाम्स हैं उनके लिए क्रैश कोर्सेज जिनसे जुड़कर आप सिलेक्शन प्राप्त कर सकते हैं। तो डेफिनेटली आप उनसे जुड़िए और लाभ प्राप्त कीजिए और इनसे संबंधित अधिक जानकारी आपको गिवन नंबर्स पर मिल जाएगी। साथ ही फ्री टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलिएगा, क्योंकि इसको ज्वाइन कर कर आपको चैनल से संबंधित सभी अपडेट्स ईजिली अवेलेबल होंगे, राइट। तो आइए अब हम आज का क्वेश्चन देखते हैं। क्या क्वेश्चन है? आपको पता है हम GS 1 डिस्कस कर रहे हैं। GS 1 के क्वेश्चंस अगर हम किसी और पार्ट में जाएंगे GS की तो उसका मैं आपको पहले से बता दूंगी वो कौन से GS से हम क्वेश्चंस कर रहे हैं। तो फिलहाल जितने भी क्वेश्चंस किए गए हैं वो GS 1 के ही हैं। तो आज का क्वेश्चन क्या है? Why strong laws are required for women related violence and discrimination in a country. Also discuss the reasons for misuse of these laws. हमारे देश में महिलाओं से संबंधित हिंसा और भेदभाव के लिए कड़े कानूनों की आवश्यकता क्यों है और इन कानूनों के दुरुपयोग के कारणों पर भी हमको चर्चा करनी है। देखिए, तो आपको पता है इंट्रोडक्शन में हम डेफिनेशन लिख सकते हैं या फिर एक अच्छा सा डेटा दे सकते हैं, राइट। तो ये जो डेफिनेशन और डेटा देने वाले जो दो इंट्रोडक्शन होते हैं ये सबसे मतलब कॉमन होते हैं और लोग ऐसा ही अपना आंसर शुरू करने का प्रयास करते हैं। लेकिन यहाँ पर हमारे पास डेफिनेशन नहीं दी जा सकती है, किस चीज़ की डेफिनेशन देंगे, तो हमारे पास अगर डेटा है तो वो हम दे सकते हैं। जैसे कि हम बता सकते हैं कि NCRB यानी कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो के अनुसार जो क्राइम्स है विमेन के अगेंस्ट ये 15.3% बढ़े हैं 2021 में इससे पिछले वर्ष की तुलना में। और इन क्राइम्स में कौन-कौन से क्राइम्स इंक्लूडेड हैं? Rape, kidnapping, abduction, dowry deaths, ठीक है, और जो क्रुएलिटी की जाती है हस्बैंड्स या रिलेटिव्स के द्वारा, ये सब कुछ इसमें इंक्लूडेड है। तो अगर हम डेटा से अपना आंसर शुरू कर रहे हैं तो ये आंसर हमारा बहुत अच्छा हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं सिलेबस के उनसे संबंधित हमारे पास डेटा हैंडी होना चाहिए, क्योंकि आपको नहीं पता कि आप वो डेटा कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो ये हमारा इंट्रोडक्शन हो गया। अब हम देखेंगे नीड क्या है स्ट्रॉन्ग लॉज की विमेन रिलेटेड इश्यूज से संबंधित। ऐसी क्या ज़रूरत है कि हमको स्ट्रॉन्ग लॉज की ज़रूरत है महिलाओं से जुड़े मुद्दों के लिए। तो सबसे पहले अगर हम सब हेडिंग्स में देंगे तो हमारे लिए पॉइंट्स को रिकॉल करना ईजी हो जाता है और हमारा आंसर बेटर स्ट्रक्चर्ड हो जाता है। यदि आप सब हेडिंग्स नहीं देना चाहें तो भी उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसके लिए हम पहले सोशल कॉजेस डिस्कस करेंगे। सोशल में क्या है? पितृसत्तात्मक मानसिकता है, यानी कि पेट्रियार्कल माइंडसेट है, जिसके अंतर्गत प्रेशर रहता है कि जो विमेन है वो विड्रॉ कर लें अपने आप को ऐसे केसेस से, ठीक है। इसी वजह से एक स्ट्रॉन्ग लॉ की ज़रूरत है। साथ में महिलाओं में हम awareness की कमी देखते हैं और वो अशिक्षित भी होती हैं। प्रायः देखा जाता है कि महिलाओं की बड़ी जनसंख्या अशिक्षित भी, तो ऐसे केसेस में भी ज़रूरी हो जाता है कि हम स्ट्रॉन्ग लॉज लेकर आएँ ताकि उनके हक की वो लड़ाई लड़ सकें। और फैमिली प्रेशर भी रहता है कि महिलाएँ प्रयास करें कि शादी को वो बनाए रखें। और देखिए इकोनॉमिक कॉज क्या है? Lack of financial independence of women. महिलाएँ जो हैं वो वित्तीय स्वतंत्रता उनके पास नहीं होती, इसका अभाव होता है, ये इकोनॉमिक कारण हो गया। उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव कुछ कारण होते हैं। कौन-कौन से कारण हो जाएंगे? प्रायः ये देखा जाता है कि जो महिलाएं हैं वे अदालत के बाहर समाधान का विकल्प चुनती हैं, क्योंकि जो कई महिलाएं होती हैं उनको विशेष रूप से जो रूरल एरियाज की ग्रामीण क्षेत्रों की होती हैं उनको क्या लगता है कि इन प्रावधानों के बारे में उनको नॉलेज ही नहीं होती है, ठीक है। तो ये प्रशासनिक कारणों में आ जाएगा। साथ में प्रशासनिक उदासीनता यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव एपैथी भी देखने को मिलती है, जिसके कारण क्या होता है उन्हें सार्वजनिक रूप से शर्मसार होना पड़ता है, क्योंकि लोगों के अंदर कोई ब-, कोई भी सिंपैथी उनके प्रति नहीं देखी जाती है, ठीक है। साथ में प्रॉपर मशीनरी का भी अभाव देखा जाता है। और फिर क्या है, पुअर बजटरी एलोकेशन और अनप्लान्ड एक्सपेंडिचर, ठीक है, ये भी एडमिनिस्ट्रेटिव कॉज है, राइट। देखिए ये हमने सारे कॉजेस डिस्कस कर लिए हैं कि ये सारी परेशानियां हैं, इसी वजह से हमें स्ट्रॉन्ग लॉज चाहिए विमेन के लिए, ठीक है। क्या ज़रूरत है स्ट्रॉन्ग लॉज की, इसके क्या कॉजेज हैं, वो हमने सारे डिस्कस कर लिए, ठीक है। तो उसके बाद हम लिखेंगे ये जो कारण है ये जस्टिफाई करते हैं presence of strong laws which deter violence and discrimination against women. तो इससे हमें पता चलता है इन कॉजेज से कि क्यों हमें मजबूत कानून चाहिए जिनकी मौजूदगी से जो महिलाएं हैं उनके खिलाफ, उनके विरुद्ध कोई हिंसा या भेदभाव ना हो सके, ठीक है। लेकिन कई बार ऐसा भी देखा जाता है कि ये जो लॉज है इनका मिसयूज़ भी किया जाता है। ये क्यों होता है? क्योंकि विभिन्न जो कानून है इनकी व्याख्या जो है वो सही तरीके से नहीं की जाती है, यानी कि मिस इंटरप्रिटेशन हो जाता है। और हमारे जो लेजिस्लेशन, जो कानून है उनमें general जेंडर न्यूट्रलिटी यानी कि लैंगिक तटस्थता नहीं है, ठीक है, क्योंकि जैसे डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट है, इसमें मेल्स को कोई प्रोटेक्शन नहीं दिया गया है। ठीक है, तो एक बार अगर विमेन ने कंप्लेन कर दी तो डायरेक्टली जो मेल होता है उसको अरेस्ट कर लिया जाता है, जबकि यहाँ पर पहले जांच पड़ताल होनी चाहिए, उसके बाद उनको अरेस्ट करना चाहिए और मेल्स को भी प्रोटेक्शन दिया जाना चाहिए। ठीक है, तो जेंडर न्यूट्रलिटी का अभाव है, इसकी वजह से भी मिसयूज़ हो जाता है। और जो कंप्लेनेंट होता है is not punished for filing false cases. यदि हम गलत जो कंप्लेंट्स करते हैं लोग उनको पनिश करने लगे, ऐसा कोई वो लगा दें, कोई फाइन लगा दें, तो ये जो कंप्लेंट्स हैं वो कम होंगी, फॉल्स कंप्लेंट्स। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता है, जिसका मन होता है वो फाइल कर सकता है, राइट। इसीलिए क्या कहा गया है, ये हमने आंसर के जो हमारा क्वेश्चन डिमांड कर रहा था उसके दोनों पार्ट्स के पॉइंट्स को डिस्कस कर लिया है। ठीक है, अब हम अपना आंसर एंड कैसे करेंगे, कंक्लूड कैसे करेंगे वो देख लेते हैं। कंक्लूजन में आप क्या लिख सकते हैं, आपको कंक्लूजन हमेशा एक बैलेंस्ड अप्रोच से देना होता है। ठीक है, कोई भी चीज़ आपको सही लगती हो या गलत लगती हो वो मायने नहीं रखती, आपको एक बैलेंस्ड अप्रोच देना है और आप चाहें तो उसमें एक वे फॉरवर्ड, एक सजेशन, एक मेजर भी लिख सकते हैं। ठीक है, कि आप अपना तीन लाइन का कंक्लूजन दे रहे हैं उसमें आप एक सजेशन दे दें तो ऐसा लगेगा कि आप फॉरवर्ड लुकिंग हैं। ठीक है, तो हम देखते हैं हमने यहाँ पर क्या लिखा है। लिखा है कि उपरोक्त कारणों से ये समय की मांग है कि कानूनों को मजबूत कर महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित की जाए, किंतु उनके दुरुपयोग को रोकने के लिए उचित जांच, व्यवस्था में पारदर्शिता बढ़ाने जैसे आवश्यक कदम भी उठाए जाने चाहिए। तो हमने ये भी बता दिया कि कौन से स्टेप्स लिए जा सकते हैं। इससे ज़्यादा तो आप पॉइंट्स बता नहीं सकते हैं क्योंकि कंक्लूजन आपका ज़्यादा बड़ा नहीं हो सकता। तो आपने अगर दो पॉइंट्स भी बता दिए like proper investigation and enhancing transparency in the system, तो आपका आंसर अच्छा हो जाएगा, कंक्लूजन अच्छा हो जाएगा, राइट। तो इस तरह से आप इसको कंक्लूड करेंगे। यदि आपको कोई डाउट हो या कोई क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट कर कर। हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। Thank you so much.